गाइज आपने देखा होगा कि फेसबुक में बहुत सारे लोग क्या करते हैं, जैसे आप उनके प्रोफाइल में क्लिक करते हैं और सी मोर अबाउट वाले ऑप्शन में क्लिक करते हैं तो उनका फ़ोन नंबर आपके सामने शो हो जाता है। अगर आपका भी नंबर ऐसे ही शो हो रहा है तो अगर आप चाहते हैं कि आपका मोबाइल नंबर कोई भी ना जाने तो आप कैसे उसे हाइड कर सकते हैं, आज की अपने इस वीडियो के अंदर मैं आप सबको यही बताने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करें। अगर आप भी अपना नंबर हाइड करना चाहते हैं ताकि आपका नंबर कोई भी ना देख सके, यानी कि जो आपको फ्रेंड है या फिर पब्लिक है कोई भी ना देख पाए, सिर्फ आप ही देख सकें अपना फेसबुक पे जो नंबर डला हुआ है, तो उसके लिए आपको करना क्या होगा होगा सबसे पहले आपको फेसबुक को ओपन करना होगा। आप देख सकते हैं सबसे ऊपर यहाँ पर ब्लू कलर में फेसबुक लिखा रहेगा और यहाँ पे वीडियोज़ देखने का, आपके फ्रेंड लिस्ट में जो रिक्वेस्ट पड़ी हैं वो सब देखने का ऑप्शन मिलता है। इसी में आपको एक ऑप्शन यहाँ पर भी थ्री लाइन्स का देखने को मिल जाता है, तो आप यहीं पर क्लिक करेंगे। जब आप इसमें क्लिक करते हैं तो फिर आपको यहाँ पर सेटिंग का ऑप्शन देखने को मिलेगा। सेटिंग का नाम नहीं लिखा रहता, सेटिंग का यहाँ पर आपको आइकॉन देखने को मिलता है, तो आप यहीं पर क्लिक कर देंगे। जब आप इसमें क्लिक करते हैं तो फिर आपके सामने यहाँ देख सकते हैं कि तरह तरह के ऑप्शन आ जाते हैं, न्यूज़ फीड, रिएक्शन, प्रेफरेंस, यानी कि बहुत सारे ऑप्शंस हैं। तो आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है personal and account information, first number पे ये ऑप्शन है, तो आप यहीं पर क्लिक कर देंगे। यहाँ क्लिक करने के बाद आपके सामने आ जाता है आपका नाम, साथ में contact information, identity confirmation, account ownership and control. तो आपको इसमें सेकंड नंबर पे कंटेक्ट इन्फॉर्मेशन वाले ऑप्शन में क्लिक कर देना है। यहाँ पे आपके सामने कुछ इस तरीके से पेज आता है जहाँ पे आपका मोबाइल नंबर डला रहेगा। अगर आपका मोबाइल नंबर पहले से शो हो रहा है तो यहाँ पे जहाँ आप देख सकते हैं ओनली मी लिखा हुआ है, यहाँ पे पब्लिक या फिर फ्रेंड्स रहता है, तो आपको इसी में क्लिक करना होगा। यानी कि अगर आप बंद करना चाहते हैं तो आप इसी में क्लिक कर देंगे। इसमें क्लिक करने के बाद आपको यहाँ ओनली मी या फिर आपके सामने तीन ऑप्शन में से कोई भी शो हो सकता है, पब्लिक का, फ्रेंड्स का या फिर ओनली मी का, तो आपको ओनली मी में कर देना है। अगर आप ओनली मी में करेंगे तो इससे होगा क्या कि आपका फ़ोन नंबर सिर्फ आप ही देख सकते हैं, आपके अलावा कोई भी व्यक्ति नहीं देख सकता। अगर आप फ्रेंड्स से करेंगे तो फ्रेंड्स में यानी कि जो आपके फ्रेंड लिस्ट में वो सभी आपका मोबाइल नंबर देख सकते हैं। अगर आप पब्लिक में कर देंगे तो आपके प्रोफाइल को सर्च करके कोई भी आपका नंबर देख सकता है। अगर आप अपना नंबर प्राइवेट रखना चाहते हैं तो आपको ये ब्लू टिक जो दिखाई दे रहा है साइड में, तो ओनली मी वाले में करना होगा। इससे होगा क्या कि आपका नंबर सिर्फ आप ही देख सकते हैं, आपके अलावा कोई भी नहीं देख सकता है। तो इस तरीके से गाइज आप लोग भी ये बड़ी आसानी के साथ चेंजेस ला सकते हैं।